और आप देख रहे हैं Samridh Bharat News. आज हम मछली शहर विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत तीन सौ उनहत्तर करौरा गांव में पहुंचे हैं, जहां पे चुनावी दावेदार जो है काफ़ी लोग हैं, चाहे सपा हो, चाहे बसपा हो, चाहे भाजपा हो, लेकिन इस वृद्ध दादी का जो है कोई सुनने वाला नहीं है। दावेदारी सब कर रहे हैं कि हम विकास करेंगे, लेकिन जो है इनका स्थिति इतना दयनीय है, इनकी जो है आवाज़ को कोई सुनने वाला नहीं है। तो आइए हम इनसे बात करते हैं कि हकीकत क्या है और कैसे जो है ये परेशान है। क्या नाम है आपका?
बचनी।
बचनी। ये कौन सा गांव है दादी?
करौरा।
करौरा।
हाँ।
तो दादी आप आपका मकान कौन सा है?
यह यह
ये मकान आपका जो गिरा हुआ है, तो इसी बरसात में मकान गिरा था?
हाँ हाँ, इसी साथ में गिरा।
इसी बरसात में?
हाँ हाँ।
इसी बरसात में गिरा था। तो इस संबंध में आपके यहाँ प्रधान कौन है?
विनय।
विनय।
हाँ।
तो आगे कुछ कौन से बिरादरी के हैं?
गौतम हैं।
गौतम। और आप कौन से बिरादरी के हैं? तो वोट मांगने आए थे आपके यहाँ?
हाँ हाँ।
क्या कहें?
कहाँ के हाँ ठीक दे हम कहें हाँ।
नहीं नहीं, प्रधान जी आए थे वोट मांगने।
वो नहीं आए रहे।
विनय विनय आए थे वोट मांगने?
दूसरे
यहाँ के प्रधान है विनय गौतम, आपसे वोट मांगने आए थे तो क्या बोल रहे थे?
और कहीं।
जब आपका घर गिरा था तो प्रधान जी आपके घर पे आए थे?
हाँ आए रहे।
तो घर बनवाने के लिए कुछ आवास वगैरह दिलवाने के लिए बोले थे?
कहाँ की दवाई दे।
दिलवा दो।
हाँ।
तो अभी तक आपको आवास दिलवाए वो?
नहीं नहीं नहीं।
नहीं दिलवाए। तो इस संबंध में आपने जो है सांसद आ, आपके यहाँ के सांसद कौन है?
भी सरोज हैं।
बीपी सरोज।
हाँ।
सांसद जी के यहाँ पे इस संबंध में, घर के संबंध में आपने एप्लीकेशन दिया था?
हाँ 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 भैया दे रहे।
कब दिया था?
हाँ दो महीने हो हाँ।
दो महीना हो गया। तो दो महीना हो गया तो क्या बोले थे सांसद जी?
कहाँ की मिल जाए तीन महीने में टाइम लागे तीन महीने में होए।
तीन महीना में हो जाए।
हाँ।
तो चुनाव सामने आ गया है, तो आप क्या अभी तक आपका जो है मकान नहीं बना, आप रह कहाँ रही हैं?
दूसरे घर में।
तो दूसरे के घर में आप रह रही हैं। तो आप जो है वोटिंग किसे करेंगे? कमल के फूल पे करेंगे कि हाथी पे करेंगे कि साइकिल पे करेंगे, किसे पे करेंगे?
ठीक है फिर करी बेटवा मर्जी हमारा है।
अरे सांसद जी आपका मकान बनवा रहे हैं, आप कमल के फूल पे वोट
कहाँ बना हमार?
ना बना?
नहीं बना।
तो ना बना तो कैसे आप जो है वोटिंग का मतलब अपने मन से वोटिंग आप करेंगे?
हाँ हाँ अपने
तो अभी जो भी प्रत्याशी आप आए, आपके यहाँ आएंगे, दरवाजे पर आएंगे, आपके पैर गिरेंगे, आपको कहेंगे कि हम विकास करेंगे, तो उनको जवाब देंगी ना?
सही बात। विकास सब करते हैं बेटवा तो केहू कहत नहीं है।
क्यों कहत ना है? तो आपको जो प्रधान है आपके यहाँ, आपको वृद्धा पेंशन वगैरह कुछ लगवाए हैं?
नहीं।
न तो वृद्धा पेंशन न विधवा पेंशन कुछ नहीं लगवाए आप?
न कुछ कुछ नहीं लगवाया नहीं कुछ नहीं।
कुछ नहीं मिल रहा है। प्रधान को आप फिर जिताएंगे इस बार?
नहीं अब न जिताओ नहीं।
अब न जिताऊ।
तो आप देख सकते हैं ये आ, महिला जो है पूरी तरह से आपके अच्छे पति जो है जिंदा हैं?
नहीं ख़त्म हो गए ना चार साल।
बच्चे हैं आपके पास?
सात ठे बिटिया यहीं है।
सबकी शादी हो गई है?
सबका शादी हो गई बेटवा।
खेती बाड़ी है?
खेती बाड़ी नहीं है।
खेती बाड़ी नहीं है। तो देख लीजिए आप किसी तरह से ये अपना जीवन यापन इनके जो है जेठ के लड़के जो है अपने यहाँ रख के किसी तरह जीवन यापन कर रहे हैं। जबकि मछली शहर विधानसभा जो है पूरी तरह से जो है एससी सीट का कब्जा है और प्रधान भी यहाँ पे एससी ही है। उसके बावजूद ये भी एससी हैं, लेकिन जो है इनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही है और लोग जो है विकास का दावा करते हैं, लेकिन फिर भी जो है इस वृद्ध दादी का जो है मकान गिर गया है, रहने को मकान नहीं है।
विकास नहीं करता।
राशन वासन मिलता है?
हाँ भैया राशन मिला।
कितना मिलता है?
पैंतीस किलो।
पैंतीस किलो, उसी से गुजारा हो रहा है।
हाँ। हाँ वही से गुजारा।
पैंतीस किलो राशन मिल रहा है, उसी से गुजारा हो रहा है और इसके बाद भी जो है कोई इनका जो है कोई सुनवाई नहीं। धन्यवाद।